आज हम आपको रिव्यू टैब के Comments ब्लॉक के सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। यदि आप MS Word में काम करते वक्त किसी पार्टिकुलर वर्ड या पैराग्राफ को एक्सप्लेन करते हुए कुछ एक्स्ट्रा लिखना चाहते हैं और साथ ही आप यह भी चाहते हैं कि वह डॉक्यूमेंट में दिखाई ना दे तो उसके लिए आप Comments ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। तो चलिए इन सभी ऑप्शंस को प्रैक्टिकल तरह से समझते हैं। कमेंट ऑप्शन का यूज़ करने के लिए आप देखेंगे हमने यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए एक डॉक्यूमेंट इंसर्ट किया हुआ है और यहाँ पर हम किसी भी वर्ड या किसी भी पैराग्राफ को डिफाइन कर सकते हैं Comments के माध्यम से। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर तीसरे पैराग्राफ पर जाते हैं और यहाँ पर हमने स्टाइल को यहाँ पर सेलेक्ट किया। स्टाइल को सेलेक्ट करने के बाद आपको जाना है यहाँ से रिव्यू टैब पर और रिव्यू टैब पर जैसे आप जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर आपको एक ब्लॉक दिखाई देगा Comments का और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा न्यू Comments का। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके यहाँ राइट साइड में Comments का एक ब्लॉक आपको दिखाई दे जाएगा। इसमें आप जो भी कमेंट टाइप करना चाहें आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर लेते हैं, हमने यहाँ पर कुछ Comments टाइप कर दिया है और उसके बाद जैसे आप यहाँ पर कैंसिल वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका वो Comments यहाँ पर हाइड हो जाएगा। और उसके बाद जैसे आप माउस का कर्सर इसके ऊपर लेकर जाएंगे तो आप देखेंगे आपका वो वर्ड यहाँ पर हाईलाइट हो जाएगा जिसके ऊपर कमेंट लगा हुआ है। इसी तरीके से आप और भी किसी वर्ड या किसी भी पैराग्राफ के ऊपर इस तरीके का कमेंट यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए हम एक और कमेंट आपको दिखा देते हैं लगा करके। हमने यहाँ से रीडिंग को सिलेक्ट किया और रीडिंग को सिलेक्ट करने के बाद हम वापस से रिव्यू टैब के इस न्यू कमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे हमारे सामने फिर से एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया और यहाँ पर भी हम रीडिंग से रिलेटेड कोई भी कमेंट टाइप कर लेते हैं। तो मान लीजिए हमने यहाँ पर एक कमेंट टाइप कर दिया और उसके बाद इसे भी हमने यहाँ पर कैंसिल कर दिया। कैंसिल करने के बाद हम चाहते हैं कि हमारे जो भी Comments हैं ये सभी के सभी Comments हमें एक बार में दिखाई दें, तो उसके लिए आपको रिव्यू टैब पर यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा show comments का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके जो भी Comments आपने यहाँ पर किए हुए हैं जिस भी वर्ड के ऊपर, वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। अब मान लीजिए हम पहले वाले Comments के ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब हम चाहते हैं कि हम next वाले कमेंट पर जंप करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप देखेंगे यहाँ पर शो कमेंट के बिल्कुल ऊपर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा next का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हम अगले वाले Comments पर जंप कर गए हैं। इसी तरीके से अगर आप पिछले वाले Comments में कुछ एडिटिंग करना चाहते हैं तो या तो आप माउस से जाकर के उस कमेंट पर क्लिक कर सकते हैं और या तो फिर आप यहाँ पर previous वाले बटन पर क्लिक करके डायरेक्टली उस कमेंट पर जंप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम इस previous वाले बटन पर क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे हम पिछले वाले Comments पर यहाँ पर पहुंच चुके हैं। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा डिलीट Comments का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमने जो स्टाइल के ऊपर कमेंट लगाया था वो यहाँ से डिलीट हो चुका है। और इसके बाद इस कमेंट पर क्लिक करके अगर आप इसे हाइड करना चाहें तो जैसे आप शो कमेंट पर क्लिक करेंगे तो वापस से आपका ये कमेंट यहाँ पर हाइड हो जाएगा। इसके अलावा इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका कमेंट आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा।
इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर क्रॉस का एक ऑप्शन है, इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो वापस से आपका एक कमेंट यहाँ पर हाइड हो जाएगा और वापस से जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो वापस से आपका कमेंट यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस एरो पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा रिसाइज का। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप अपने कमेंट को यहाँ पर छोटा या बड़ा कर सकते हैं, अपने हिसाब से इसको मैनेज कर सकते हैं। इसके बाद इसके जस्ट नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा क्लोज का। इस क्लोज वाले बटन पर क्लिक करके आप इसे वापस से क्लोज कर सकते हैं या तो यहाँ से क्लिक करके आप इसे क्लोज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप Comments ऑप्शन का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।